हेलो गाइस, 4G Channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम बताने वाले हैं कि अगर आप राशन कार्ड के लिए अप्लाई किए हैं तो आप उसका स्टेटस कैसे चेक करें। तो गाइस, हालांकि हमने 20 दिन पहले एक राशन कार्ड अप्लाई किया था और जिसका रिज़ल्ट आज हमको देखने को मिल चुका है। तो बनना हो गया स्टार्ट राशन कार्ड फाइनली। आप किसी तरह का आशंका है या शंका है तो आप जो है ऑनलाइन स्टार्ट कर दें। आज हम बताने वाले हैं कि आप एप्लीकेशन को कैसे ट्रैक कर सकते हैं। सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउज़र पे आ जाना होगा। यहाँ पे आपको लिखना होगा epds.bihar.gov.in। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ration card government of Bihar, इस पे आपको एक बार क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ से apply for online RC पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो सीधे जो है आपको राशन कार्ड का मेन Website पे लेके जाएगा। यहाँ से आपको लॉगिन आईडी डाल देना है, उसके बाद पासवर्ड डाल देना है। उसके बाद यहाँ से जो है कैप्चा फिल करके लॉगिन पे क्लिक कर देना है। तो गाइस, जैसे ही आप लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने पे यूज़र आईडी का मेन Website खुल जाएगा। यहाँ से आपको उसका नाम दिखेगा, उसके बाद लॉगिन आईडी दिखेगा। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं अप्लाई पे जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे तीन ऑप्शन खुलेगा, new apply, track application status. इस पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं एप्लीकेशन एक्सेप्टेड बाय एसडीओ। तो जैसे ही अगर कोई बंदा ऑनलाइन करता है तो उस वहाँ पे लिखा होता है सबमिटेड। उसके बाद जो है वो सीधे एप्लीकेशन आईडी वो सीधे जो है एसडीओ लेवल पे चल जाता है। वो एक्सेप्ट करने के बाद सीधे वो फॉरवर्ड कर देता है ब्लॉक लेवल पे। जैसे ही ब्लॉक लेवल पे वो फाइनली रिसर्च करके उसके बाद वो डायरेक्ट भेज देता है एसडीओ के पास, फिर वो चले जाता है सीधे वेंडर के पास राशन कार्ड बनने के लिए। तो ये सारा प्रोसेस होता है। इस प्रोसेस को ज़मीनी स्तर से अगर जांचने के लिए एक प्रखंड विकास पदाधिकारी की ज़रूरत होती है। I hope ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब।